आज स्राम लेकुम फ्रेंड्स उमीदें कि आप लोग खेरी से होंगे दोस्तों मैं आज एक चीज डिस्क्लोस करना चाहरी हूँ एक बहुत अच्छे यूट्यूबर है जिनका नाम मलिक हाजर है और इनका दूसरा भी अकाउंट है मिस्टर हाउ के नाम से यह बहुत जो है अच्छी informative वीडियोज बनाते हैं काफी कुछ इनसे learning को मिलता है और इनका जो channel है वो education based की उपर है जो public है उसे educate होती है और अच्छी अच्छी जो information है वो देते हैं earning के हवाले से इन्होंने एक आद दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर उन्होंने life proof दिखाया था के olex के उपर जो ads चलते हैं जिन पर लिखावा होता है के आप जो है ads देखें, watch करें और पैसे कमाएं तो इसके उपर उन्होंने एक काफी लंबी चौड़ी वीडियो बनाई थी जो के public के सामने रखी गई और public ने बहुत जादा उस पे comments किये, like किया और वो millions में चले गई तो क्या ये सच है ये जूट है इस चीज के बारे में मैं आज आपको बताऊंगी कि क्या ऐसा भी होता है अवाम के साथ कि आग बन करके लोग आट्स देखते हैं, watch करते हैं और उनके साथ इस तरीखे से fraud होता है तो इस वीडियो की हकीकत मैं अब आपको सच बताऊंगी अच्छा है कि लोगों को हर बात की सच्चाई के इल्म होना चाहिए और हर एक वो बन्दा जिसको लोग पसंद करते हैं जिसकी बात को सुनते हैं तो उसके बारे में जो है वो सच सुनने का हक जो है वो सबको हासिल है तो मैं आपको बताती हूँ दोस्तों, OLAX वैब साइट की उपर डिफरेंट डिफरेंट एड्स चलते हैं जिनकी उपर लिखावा होता है कि आप जहें एड्स देखें वाच करें और इतने पैसे कमाएं मगर जब इन से राप्ता किया जाता है जो OLAX के उपर एड्स डालते हैं और जब उनको कॉल की जाती है या मैसिज किया जाता है तो वो लोग कहते हैं कि आप रजिस्टर करवाओ अपने आपको रजिस्टर करवाना जरूरी है और रजिस्टरेशन फीस पे करना जरूरी है अब आप खुछ समझ सकते हैं कि अवाम को इधोका देने वाली बात है कि बंदा काम करने के लिए भी पहले पैसे पे कर रहा है पहले रजिस्टरेशन करवारा है उसके बाद उनको काम मिलेगा मिस्टर हाओ हाजर मलिक सहाब ने बिलकुल ठीक बोला है बिलकुल सच बोला है और अवाम के सामने ये सब लाइफ प्रूफ करकर दिखाया है बताया है वो बिलकुल सही बताया है सही गाइट किया है क्योंकि ऐसा ही होता है registration fees ये लोग ले लेते हैं और बंदा क्या होता है बंदा वो काम करता है दिन भर ठख जाता है रात को उसके पास time होता है या कोई भी time वो बिचारा मेहनट से निकालता है काम करता है काम के अंदर कोई भी error आ जाता है कोई भी error आ जाता है और फिर क्या होता है कि आपको जो आपकी महनत है उसकी भी payment नहीं मिलती है तो इस तरह के जो ads होता है जिसके अंदर लिखावा होता है कि आप registration जो है वो fees pay करें तो ऐसे आप लोग काम नहीं करें जिसमें आपको नुकसान हो तो मिस्टर हाउ ने बिलकुछ सही और पक्की और अच्छी बात बताई है इनको एप्रिशेट करना चाहिए ऐसे ही होता है कि आप कॉल करें तो आगे से यही होता है कि आप पहले 1000 रुपे दें आप पहले 1500 रुपे दें 2000 रेजिस्ट्रेशन करवाएं उसके बाद आपको काम मिलेगा तो ऐसे काम करने का क्या फाइदा कि जिसकी जो रेजिस्ट्रेशन फीज है वो ही 1200, 1500, 1500, 2000 हो तो ऐसा काम इनसान करें क्यों जिसमें अपना ही लॉस हो फिर जब आप लोग काम कर लेंगे तो कुछ तो ऐसे लोग होता है जो पेमेंट आपको नहीं करेंगे और कुछ लोग ऐसे होता है जो पेमेंट तो कर देते हैं लेकिन वो बहुत कम कट कट कर आती है उसका भी चक्कर है क्योंकि आपके काम के अंदर error निकाल दिया जाता है भले आपने काम सही किया हो लेकिन error इसले निकाल दिया जाता है ताकि अगर बहुत सारे लोग हैं 10 या 15 अफराद आ गए हैं और उनको payment करनी है 22,000, 23,000 या जो भी उननों लिखा है 5,000, 6,000 बंत के हिसाब से वीक के हिसाब से तो वो कम से कम लोगों को पे करना पड़े तो Mr.Hound न ये बिल्कु सच बोला है और ऐसा ही होता है और लाइफ प्रूफ करके भी दिखाया था तो Mr.Hound ने सही बोला है और इस तरीखे से ही होता है कि लोगों को लोटा जा रहा होता है registration fees के नाम पे तो उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपने लोगों को पसंद आ गई है तो कमेंट कीजेगा, लाइक कीजेगा और प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा जजा कल्ला